हलो गाइज वेलकम और वेलकम बैक तो मैं चानल मेकप नवर भाई शागोता तो कैसे हो आप सब आप सब आप सब सेफ हो घर पे हो और अभी धोड़ा सा सिट्वेशन अच्छा है आज मुझे लगए कि मैं थोड़ी से इस तरीके सा प्लोग के सामें आऊंगी तो ओके आज मैं करने वाली हूँ यह संपल सा मेकप लोग जो कि मैंने बस कुछ ही प्रोड़क्ट को यूज करके किया है अब आपके वीडियो पसंद आएगा अगर पसंद आए देन लाइक अस वीडियो सब्सक्राब को मैं चैनल इफ यू हवंट अगर आपको उस वीडियो के लिए नोटिफाइड होना है तो देन सब्सक्राब मैं चानल और प्रेस करना मत भूलना कियूंकि आगे बहुत ही अ सब्सक्राइड है और देख लेते हैं इस वीडियो को एंट तक जरूर देखना और यह एक नो मेकप मेकप लूग भी आप कह सकते हो और नो फाउंडेशन नो कंसीलर मेकप लूग भी बोल सकते हो वीच इस फॉर एप्रवेट फॉर समर हां अब डेली लाइफ में समर में ड फॉर बहुत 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 समनुट्श के के सब्सक्राइशन azajent टाइज लूगया तो अब अचात लाइशन लाइफ न वीडूर सो समर समर में टोनर सप्रसगर देखना पोई अप्लोडेड है वीडियो आप चेक कर सकते हो और मैं इसको अप्लाई कर लेने के बाद मैं इसको अच्छी तरीक से ब्लेंड आउट कर लूँगी और उसके बाद मैं अप्लाई करूंगी यह गुडवाइब्स का टीट्री जिल यह अगर आपकी अखने या फिर ओयली स्कीन ह है देन यू गो फॉर इट अम बतलब अगर आप मॉस्ट्राइजर करना चाहते हो देन अगर आपको क्रीम से स्वेटिंग होती है और स्कीन वालों को यह प्रॉब्लम होती है तो यू कैन इस जिल अन अगर आपको पिंपल से दिन आप ट्रीट्री जिल यूज कर सकते हो दि यह मेरा बहुत ही अच्छा वाला संस्क्रीन है अगर आप इस संस्क्रीन को लगाओगे तो यह आपको SPF 50 भी देता है तो यह संस्क्रीन का भी काम करेगा आपको थोरा सा ग्लो भी देतेगा अगर आप लोगों ने मेरा पुपल हॉल नहीं देखा है तो आप नीचे का लिंक होगा आप लोग चेक आउट कर लेना एंड यह बहुत ही अच्छा वाला एक सीरम है देन आयम इजिंग माई लैकमिक एपसोल्यूट का यह स्किन लाइटनिंग यह नाइट क्रीम नहीं है यह दे क्रीम है इसके अंधर भी ब्राइडनेस है और संस्क्रीन भी है इस के अंदर तो यह SPF 25 है यह भी मुझे संस्क्रीन का ही काम देगा एंड मेरी और स्कीन है इसके लिए मैं यह मैट वाला क्रीम यूज करती हूँ और यह बहुत ही अच्छा वाला मैट क्रीम है एंड दिन आयम यूजिंग दिस इन्वाइबे का यह लिप बं है अगर आपने म यह स्कीन अभी बहुत ही रिफ्रेश लग रही थी वही में बता रही थी और आयम डान वीट में स्कीन के दिन मुववन करेंगे अपनी मेक अप की तरफ और उसके लिए थोड़ा सा मैं यह किया शेट का संस्कीन पावडर यूज कर लोंगी वही चीजा बैनाना लूस काइ मैं वह वाला ही कर रही थी और आयम यूजिंग जस्टा लिप्स्टिक यह डार्लिंग इसाबेला की लिप्स्टिक है अगर आपने मेरा यह हॉल नहीं देखा लिप्स्टिक वाला देन यू गो एंड चेक इट आउट और इसका शेड देखिए बहुत ही अच्छा वाला यह कोरल इश ब्राउं टाइप आप अपर शेड है और यह प्रापर न्यूट काइंड आफ अशेड है यह ब्राउन न्यूट है इससे मैं थोरा सा मैं अपनी चिक्स पे लगा लूंगी अन इसका ऐजा बलश मैं इसको यूस कर लोंगी बस हलका सा अपनी फिंगर की हिल्प से म लोग की महें लाइप पसंद आया है यह में पहले खासा पॉर्श कीर है मैं इसके लिए मैं थोरा से स्कीनकैर करती में इतना सकीन कीर जरूर करती हूं यह कुछ यसogen सीजिए मैंने आप लोग के साथ उतना जड़ा स्कीन कैर मैं कह लोतनों मैं इतना साइज स्कीन करती हूँ एंड मैं समर्स में फाउनेशन के वज़ाए मैं संस्क्रीन लगाना पसंद करूँगी यह जो संस्क्रीन है यह मामार्ज का यह अल्टरा लाइट इंडियन संस्क्रीन यह अच्छा है इसमें कारट सीड है तर्मरिक है which is good for your skin but अगर आप oily skin के हो तो यह आपको थोड़ा सा sweating करवाएगा मुझे करवाती है but I love this sunscreen मतलब बहुत ही अच्छा वाला effect मिलता है मुझे इससे इससे suntan नहीं होता है जो कि बहुत अच्छा है and मैं इसको winters में जरूर यूज़ करती हूँ क्योंकि winters में मेरा based of best sunscreen अगर आप मुझे देखोगे तो यह ही मैं यूज़ करूँगी and summers में मैं इसके बदले में वो lotus का एक sunscreen आता है उसका भी यूज़ कर लेती हूँ lacmica भी यूज़ करती हूँ but I prefer this sunscreen very much so इसके लिए मैं इसको ज्यादा तर यूज़ करती हूँ and यह काफी हद तक खतम हो चुका है and यह cost करता है 5 यह cost करता है 499 रुपेज का and यह paraben free, silicon free dermatology tested है and for India skin है so I definitely refer you अगर आपकी dry skin है तो यह आपके बहुत ही अच्छा sunscreen है oil skin वालों को भी यह suit करेगा ऐसा नहीं है कि suit नहीं करेगा but उनको थोड़ा सा ज्यादा sweating करवाएगा तो I hope आपको यह makeup look पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो लाइक इस वीडियो subscribe to my channel and press the bell icon also and share with your friends and मुझे comment में जरूर बताना कैसा लगा है and इन सारे के सारे products का review मैंने पहले किया है जो मैंने यूज किया है and इस सिरम का भी एक review है अगर आप इसका personal review चाहते हो तो मुझे comment में जरूर बताना मैं इसका review जरूर शेयर करूँगी ये भी बहुत अच्छा अगर आपकी acne screen है तो and मैंने इसको काफी हद तक यूज किया है मैंने इसका haul भी शेयर किया है अगर आपने नहीं देखा है तो दिन go and check it out मैं description box में इसका link दे दूँगी and इसको मैंने एक get unready with me मैंने follow किया था and तब से मैं आज तक इसको use कर रही हूँ and it's really good works for me I hope आपको दीख रहा होगा मैंने ज्यादा कुछ makeup तो नहीं किया है I hope आपको ये breakouts के दीख रहे होंगे and इसके sports भी तो ज्यादा ही बखबख हो गई है मेरी अगर आप लोग यहां तक पहुँच गए हो मतलब इस पार्ट को देख रहे हो तो दिन प्री सब्सक्राइब करके ही जाना and इसके बाद एक अच्छा सा huge haul आने वाला है and stay tuned for that मैं क्या haul लेकर आने वाल हूँ उसके लिए थोड़ा सा इंसल कर लीजिए and मुझे पता है मेरी videos regularly नहीं आती है मैं अपने channel को grow करवाना चाहती हूँ but थोड़े से some problem से उसे मैं regular videos नहीं बना पाती तो मैं कोशिश करूँ कि जात से रहादा videos को लाने की and by the way guys अगर आप मुझे मेरी personal updates के बार में चाहते हो then follow me on my instagram instagram का link निचे description box में है and by the way मेरी instagram का handle है shagota.roy.1004 तो मुझे जरूर follow कीजिएगा and मिलते है नेक्स वीडियो पे तब तक के लिए till then bye bye love you guys